हेलो एवरीवन, यह है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज की वीडियो में हम कुछ जो यूट्यूब व्यूवर है उनके कमेंट का रिप्लाई करेंगे। तो फर्स्ट कमेंट है रिज खान का। उन्होंने कहा है कि आपकी एक वीडियो में 10 मिनट 17 सेकंड पर एक डायग्राम दिया गया है, शेयर फोर्स डायग्राम, वो डिफरेंट है एग्जाम्पल से। तो मैंने उस वीडियो को प्ले करके देखा, ये वो वीडियो है और देखिए यहाँ पे
By three moment shear force by moment diagram जबकि हमारा इस प्रॉब्लम में कुछ
ये डायग्राम देखिए, यहाँ पे पॉजिटिव है और यहाँ पे फिर नेगेटिव है शेयर फोर्स डायग्राम प्रॉब्लम में।
और आ रहा है।
अब हम देखते हैं जो मैंने मॉडल बनाया है,
तो चेक करते हैं कि क्या दिक्कत है इसमें। Three moment shear force by moment diagram.
यहाँ पे कुछ अलग आ रहा है, है ना। शेयर फोर्स डायग्राम यहाँ पे कुछ अलग आ रहा है। ये अप था हमारा, जो हमारा प्रॉब्लम में थी ये अप था, ये डाउन था, इस तरह से था, ऊपर से यहाँ पे इंक्लाइन लाइन आ रही है, ठीक है। तो इसका हम आज आंसर ढूंढते हैं। तो मैं ई टैब ऑन कर लेता हूँ, न्यू फाइल ले लेता हूँ एक, ठीक है, और जल्दी से एक मॉडल बना लेता हूँ। मैंने क्या किया, एक सिंपल एक बीम ले लिया यहाँ पे और उसके दोनों जॉइंट सेलेक्ट कर कर मैंने यहाँ पे असाइन जॉइंट फिक्स सपोर्ट दे दी। बस एनालाइज कर दिया, सेल्फ फिट तो ले ही लेता है ये ऑटोमेटिक ई टैब, ये ले लिया, ये डिफॉर्मेशन शेप आ गई यहाँ पे। तो देखिए होता क्या है, एक तो STAAD Pro ETABS में एक एरर है दोनों सॉफ्टवेयर में, वो मैं बताऊंगा। ऊपर से ये जो साइन कन्वेंशन है इसके बारे में बात करेंगे। मान लीजिए आपका कोई डायग्राम इस तरीके से है, इस तरीके से है, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव और ये आपका पॉजिटिव, ठीक है। और मैनुअली जब आप बनाते हो और जब आप किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू बनाते हो तो वो ऐसा होता है, ऐसे आ रहा है अपोजिट, ठीक है। होता कुछ नहीं है, सॉफ्टवेयर ने अपना एक साइन कन्वेंशन माना हुआ है और आपने अपना एक साइन कन्वेंशन माना हुआ है, दोनों अलग है लेकिन रिजल्ट सेम है, ठीक है। यहाँ पर शेयर फोर्स की जो वैल्यू है वो, वो इस, इस सेक्शन पर, इस सेक्शन पे जो शेयर फोर्स की वैल्यू है वही शेयर फोर्स की वैल्यू इस सेक्शन पे, जो इस सेक्शन पे वो इस सेक्शन पे, और जो यहाँ पे है वो यहाँ पे। बस उन्होंने अब अबाव का पॉजिटिव मान लिया है, इन्होंने उसी को अपोजिट डायरेक्शन में ड्रॉ कर दिया है कि जब एज्यूम कर लीजिए, जैसे आप मानते हैं कि अगर रिएक्शन हमारी अपवर्ड लग रही है तो शेयर फोर्स ऊपर की ओर जाएगा, ठीक है। इन्होंने मान लिया कि नीचे की ओर जाएगा, बस एज्यूम किया है इन्होंने, साइन कन्वेंशन है, बस एज्यूमशन है और कुछ नहीं है, रिजल्ट हमारा सेम है। और अब दूसरी चीज़ है इसमें कि ये चीज़ यहाँ पे एक इंक्लाइन लाइन, ई टैब में जब हमने देखा था यहाँ पे स्ट्रेट लाइन वर्टिकल ना हो कि इस तरह से हो रही थी, इस तरह से, यानी कि मैं एक और डायग्राम बनाता हूँ, जो डायग्राम बना हुआ था वो इस तरह से बना हुआ था, इस तरह से, जबकि यहाँ पे क्या होना चाहिए था हमारी स्ट्रेट लाइन, ठीक है। ये ETABS में और STAAD PRO में दोनों में ही आपको ये एरर दिखाई देगा। अब फिर हम करेक्ट डायग्राम कैसे देखें, देखिए आपको तो पता है कि ETABS में यहाँ क्लिक करके हम shear force to to पे क्लिक करेंगे तो shear force diagram बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अभी डायग्राम सही बन रहा है क्योंकि इसमें यू कोई हमारा पॉइंट लोड नहीं है, ठीक है, वरना वैसा बनता। तो अगर आपको सही डायग्राम देखना है तो जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है उसे ना देखें, इस पर राइट क्लिक करें तो ये जो आपका एक्चुअल करेक्ट डायग्राम है। ये है आपका लोडिंग डायग्राम, ये है आपका शियर फोर्स, ये है बेंडिंग मोमेंट और ये है डिफ्लेक्शन डायग्राम। तो कभी भी आपको अगर, अ, ETABS में डायग्राम देखना हो तो कुछ नहीं करना, माउस को उसके ऊपर ले आना है, ऐसे सर्कल दिखाई देगा, राइट क्लिक करना है और ये डायग्राम आ गया। यहाँ पे आपको एक्चुअल डायग्राम जिस लोड के लिए देखना है उस लोड के लिए देख सकते हैं आप, ठीक है। और STAAD PRO में, STAAD PRO में अगर हम देखते हैं, उम, इसमें भी न्यू फाइल ले लेते हैं हम, जल्दी से बना लेते हैं। एक, एक बीम 10 मीटर का बनाया, थोड़ा कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी, ठीक है। और मैंने इसमें क्योंकि थोड़ी प्रॉपर्टीज़ हमें देनी पड़ेगी, ETABS की तरह जल्दी नहीं होगा, तो फिक्स सपोर्ट ही ले लेते हैं। असाइन टू व्यू, यानी कि दोनों जॉइंट्स पे एक प्रॉपर्टी देनी होगी तभी एनालाइज करेगा। रेक्टेंगल दे देते हैं 0.3, 0.3, ऐड क्लोज असाइन कर देते हैं प्रॉपर्टी। इसमें एक लोड ले लेते हैं, इस बार मैं यूडीएल ना लेकर ना एक पॉइंट लोड लूँगा, ठीक है, जिससे ज़्यादा क्लियर हो जाए। तो मैंने यहाँ पे मेंबर पे ले लिया माइनस फोर, दो मीटर पे ऐड किया और माइनस सिक्स तीन चार मीटर पे ऐड किया, ठीक है। दो लोड ले लिए, इसको अप्लाई कर देते हैं हम। सॉरी मैंने यूडीएल ले लिया दोबारा, इनको डिलीट करते हैं। यूडीएल इसलिए नहीं ले रहा मैं क्योंकि पॉइंट लोड के केस में ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा। तो member load concentrated minus four randomly ले रहा हूँ टू मीटर पे और माइनस एट, हम्म, फोर मीटर पे, ये दो लोड ले लिए हमने। अब बस एनालाइज कर देते हैं इसको। ये एनालाइज हो गया। बेंडिंग में डायग्राम यहाँ से देखते हैं, shear force diagram देख रहे हो यहाँ पे shear force diagram, ये इस तरह से ना आकर ये डायग्राम इस तरह से बनेगा। ये ठीक है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे ये एरर है, ठीक है। अब इसका करेक्ट डायग्राम डबल क्लिक करेंगे इस पे, शियर फोर्स और शियर वाई, देखिए ये है इसका करेक्ट डायग्राम, ठीक है। तो जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है उसमें थोड़ा सा एरर है, बेंडिंग में ठीक आता है। डबल क्लिक करके आप देखेंगे STAAD PRO में और राइट क्लिक करके देखेंगे आप ETABS में। अगर आपको आपके जो, हम्म, प्रॉब्लम थी वो सोल्व हो गई है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर नहीं हुई तो दोबारा रिप्लाई कीजिए, मैं दोबारा कोशिश करूँगा इसको, आ, इसका सॉल्यूशन करने के लिए, ठीक है। तो अच्छा एक चीज़ और मैं बता देता हूँ आपको, एक सिंपल तरीका है बेंडिंग में डायग्राम बनाने का। मैं जैसे बनाता हूँ आपको बताता हूँ, जैसे कि कोई एक बीम है, सिंपल सपोर्टेड बीम है और यहाँ पे रोलर सपोर्ट है। थोड़ा सा हो सकता है कि साफ साफ ना बने, माउस से हो नहीं पाता। और यहाँ पे पॉइंट लोड लगा हुआ है आपका 10 किलो न्यूटन का, और यहाँ पे लगा हुआ है आपका 10 किलो न्यूटन। ये है आपका 2 मीटर, 4 मीटर और ये भी 2 मीटर है, ठीक है। टोटल कितना हो गया ये? टोटल 8 मीटर। देखिए मैं आपको बेंडिंग मोमेंट डायग्राम और शियर फोर्स डायग्राम बनाने का आसान तरीका बता रहा हूँ, सिंपल सपोर्ट बीम से लेके। अगर आपको ये पसंद आए तो फिर मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना सकता हूँ सभी तरह के बीम और फ्रेम का बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाने के लिए, ठीक है। तो देखिए पहले एक लाइन नीचे खींच लेते हैं, एक लाइन सपोर्ट के नीचे खींच लीजिए सीधी, एक ये वाली जो सपोर्ट लोड है आपके यहाँ खींच लीजिए, सीधी लाइन नहीं खींच पा रहा हूँ, एक ऐसे खींच लीजिए और एक ऐसे खींच लीजिए, ये बेंडिंग मोमेंट डायग्राम और ये वो शियर फोर्स डायग्राम और ये बेंडिंग मोमेंट डायग्राम के लिए, ठीक है। ब्लू कलर ले लेते हैं। अच्छा ये क्योंकि हमारा अगर हम यहाँ से इसे काटें सेक्शन को तो सिमेट्रिक है, 10 किलोमीटर 10 किलोमीटर इधर, तो यहाँ पे रिएक्शन कितनी होगी, 10 किलो न्यूटन होगी रिएक्शन। सिमेट्रिक बीम है अगर, तो आपको क्या करना है, टोटल लोड का हाफ कर देना है, वही यहाँ पे रिएक्शन होगी, ठीक है। 10 किलोमीटर 10 किलोमीटर। अब ये 10 किलोमीटर अपवर्ड लग रहा है तो मैंने अपवर्ड एक लाइन खींची 10 किलो न्यूटन की, ठीक है, कितने की, 10 की। उसके बाद कोई यहाँ लोड नहीं है तो यहाँ सीधे चलते जाएंगे, चलते जाएंगे, चलते जाएंगे, चलते जाएंगे, यहाँ तक गए। अरे यहाँ पे 10 डाउन है, क्योंकि इसकी वैल्यू 10 अप है तो ये डाउन है तो ये पूरा जीरो हो जाएगा। अब कोई लोड नहीं है, सीधा चल रहे, सीधा चल रहे हैं, सीधा चल रहे हैं, सीधा यहाँ पे आए तो फिर 10 नीचे जाना पड़ेगा हमें, 10 नीचे गए, 10 नीचे जाने के बाद फिर सीधा चलते रहेंगे, सीधा चलते रहेंगे, सीधा चलते रहेंगे, फिर यहाँ ऊपर 10 लगा हुआ है, तो ये हो गया आपका शियर फोर्स डायग्राम। अब इसका बनाना है हमें बेंडिंग में डायग्राम। ये कितना है, 2 मीटर, तो इस रेक्टेंगल का एरिया कितना हो गया आपका, 10 इंटू ट्वेंटी, तो यहाँ से 0 से लेंगे और ये 20 ऐसे बढ़ जाएगा। फिर कोई डायग्राम नहीं है तो सीधा चलेंगे। इसका कितना है, 20 नेगेटिव डाउनवर्ड, ये क्या है आपका BMD। कॉपी पेन लेके मैं एक दिन अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा इसे। अगर आप कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, अगर व्यू इसके ज़्यादा आते हैं, आप शेयर करेंगे तो पक्का मैं, बहुत ही सिंपल है आपका, ज़िंदगी में कभी आपको यार रटने की या याद करने की ज़रूरत नहीं है। एक बार कंसेप्ट समझ जाओगे, कोई भी बीम कितनी भी लोडिंग UDL, UVL, फ्रेम हो, फिक्स सपोर्ट हो, उस पर लगा दी जाए, आप बहुत सिंपली बहुत ईजी तरीके से एक्यूरेट विद वैल्यू आप बेंडिंग में diagram, shear force diagram draw कर सकते हैं, ठीक है। अगर ये आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक।